तो आज हम बनाने जा रहे हैं पेस्ट छोले तो आप वीडियो पर बने रहे हैं नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें तो यह आ गया है हमारा तेल और इसमें हम डालेंगे पचफोरन और इसमें डाल देंगे प्याज थोड़ी सी ब्राउन होने तक घुजेंगे इस बढ़िया से अब हमारा प्याज भून चुका है इसको अच्छे चला देंगे और इसमें डाल देंगे हम कुटी होई अपनी मिर्च और थोड़ी सी अद्रक लेसुन का कुटा हुआ प्याज इसको डाल देंगे और अच्छे से चला देंगे तो गाइस हम अपने इसे अपनी तरीके से बनाते हैं इसमें डाल देंगे पानी और आप कहेंगे मसाला हम अपने तरीके से बना रहे हैं होटल स्टैल में इसमें डाल दिया पानी अच्छे से चला लेंगे और इसके बाद डाल देंगे हम अपने मसाला जो हम रेडिमेट डालते हैं यह हम नहीं कहेंगे कि अपने होमेट सिक्रेट ऐसा कुछ भी नहीं यह खरीदा हुआ बजार का पैकेट मसाला डालने मिक्स मसाला सबजी मसाला और गरम मसाला तो इसको डालके अच्छे से हम भूज लेंगे तो गाइज इसे हम चला लिए हैं अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और इसमें हम डाल देंगे नमक स्वादा अनुसार अब कहेंगे आप नमक भी पहले जी यह हमारा इस्टाइल है हम अपने इस्टाइल से नमक भी इसमें पहले ही एड़ कर देंगे तो यह हमने नमक एड़ कर दे रहे हैं तो इसमें हम थोड़ी सी हल्दी डाल दे रहे हैं हल्दी डाल के हम चला दिये हैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह अपना प्यूरी बना के तयार कर लिए हैं इसमें प्याज पीसा हुआ है और इसमें हल्दी डाल के पुरे अच्छे स्चला लेंगे यह हमारे हगे छोले जो पके हुए कूकर में उबाले हुए हैं और इसको हम इस छोले के अंदर डा देंगे तो आइस डाल के इसे अच्छी तरह से हम चला लेंगे मिक्स कर लेंगे पूरा इतने नमक मसाले सब इसमें मिक्स हो जाएंगे तो गाइस हमारे छोले एकदम पक के तयार है तो गाइस हमारे छोले तयार है मिलते अगले नेक्ट वीडियो में जैहीं जैवार